हलो फेंट्स कैसे आप सब आज हम बनाएंगे प्रेशर कुकर में मटन तो उसके लिए मैंने ले लिया एक किलो मटन और हम इसको हल्का सा माइनेट करेंगे कुछ जादा इंग्रीडियंट नहीं रहेंगे इसमें जाएगा सॉल्ट थोड़ा सा सॉल्ट और ब्लाक पैपर एंडेन हम आड़ करेंगे इसमें जिंजर गालिक पेस्ट बस इतने ही इंग्रीडियंट जाएंगे इसको माइनेट करने के लिए तो मैं अब इसको कर लेते हूं मिक्स करके हम इसको आदे घंटे के लिए साइड पे रख देंगे ताकि इसका जो नमक और काली मिर्ची और तो यह मैंने इसको कर लिया है मिक्स तो हम इसको रख देती हो साइड पर तो फेंज numa की त्यारी करते हैं इसके लिए मैंने ले लिए चार मीडियम साइज के प्यास्ट और हम इसको इस तरह से रफली चॉप कर लेंगे मतलब मैं तो ऐसे स्लाइस की तरह कर रही हूं क्योंकि हमें इसके ग्रेवी बनानी है तो इस तरह से मैं इसको कट कर रही हूं तो आप भी किसी भी तरह से पतला पतला मोटा मोटा काट सकते हैं तोदेखें मैंने इसे स्लाइस करें तो मैंने कर लेती हूँ तो देखें फ्रेंट्स मैंने कर लिए प्यास को स्लाइस और मैं इसको डालें गी एक मिकange obra voter तो देखे फ्रिंड्स में प्यास सारे ट्रांस्पर कर दिया हैं। आपने हम इसमें डालूँगी 1 चमच सुखा धनिया के सीर्थ सीर्स दालूंगी और थोड़ा जीरा डालूंगी आदा चममच और मैं इसमें डाल रही हूं एक मोटी लाइची दो छोटी लाइची और थोड़ी ते दाल चीनी और थोड़ा दो एक दो लोंग और साथ में काली मिर्ची और इसमें जाएंगी छोटे-छोटी हरी मिर्ची हैं तो मैंने चार ले लिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिए और मैं डालूंगी इसमें अद्रक और मैं इसमें ले रही हूं लसन और साथ में ये कुछ दंडिया हैं धनिया की धनिया पत्ती मैंने लगका थोड़ी सी धनिया बत्ती गई है इसमें और मैं इसमें ये डाल लूंग और एक चमच सरसूं को ऑईल डालेंगे हम इसमें और मैं इसमें डाल रही हूं नमक और थोड़ी हल्दी और साथ में मैं ले रही हूं कश्मीरी लालमेच पाउडर या आप अपने हिसाब से ले सकत है और अब हम इसको कर लेते हैं ग्राइंट तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको पीस लिए एक पाइन पेस्ट बना लिया इसको मैं रख देती हूं अभी इस वड़ा साइब पे देखिए जहते कि आप देख सकते हैं मैंने एक बोटा बड़ा बड़ा कडाई लिए मोटी वाली ताकि इसमें चिपके ना और इसकी कंसिटेंसी ठीक रहे तो उसके लिए मैंने इसमें और मैं इसमें डाल मिर्ची और साथ में उसमें दो लॉंग जब लॉंग चटकेंगे तो लॉंग जो है वो चटक गया है तो अब हम इसमें आड़ कर देंगे दीरे-दीरे मतन डाल दिये मतन में इसमें हमार में कब आखेंगे तो इसब्सका सारूर फ्राइन के चले-ट्राइटि चेंगे उसक पड़ा ओकेए तो अब हम इसके साथ इसको अच्छ भूनेंगे वह दीज बूज गया है, अब हम एसे में डालेंगे एक कटवरी फैंटी भी जहीं, मैंने फैंटी जहीं और इसको इसमें डाल दिया। जादा नहीं पकाना है, बस होई तो वह यह रिलीज हो जाए तब तक दहीं को हमने जूनना इसमें। तो इसको कर लेते हम मिक्स अर अच्छछ से इसको और देते हैं इसको देखे फैंड जो ढही है वह भी इसमें उच गई है अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी दन्या अच्छे से भूम लेंगे इसको बूच गया हिए और अब हम इने इसमें डाल दिया है धनिया पत्ती और अब हम ग्यास को करतेंगे बंद कर दिया है मैंने ग्यास को और इसको थोड़ा मिक्स कर लेते हैं धेखिये फिर्ट्स मैंने ले लिए है फूपकर में आड कर derived और पानी को मैंने रख दिया है गरम होने के लिए जब तक यह गरम हिस्त है मैं बापीस आड़े हैं धूरा सो सॉल्ट तो दिही फिर्ट्स जो पानी में गरम हो गया है अब हम इसमें आड करेंगे कि से कज़िए न यूर्स कारीं से लिए। बश्ला के बश्लाइब रहना आपको तो आपके मतन के हिसाब से रह्ला है। आपके जल्दी गल जाएगा और अगर अच्छा है तो भी जल्दी गल जाएगा अगर थोड़ा पुराना है तो इसको टाइम लगेगा हम इसको अभी दिलाएंगे चार बिसल्स जब तक आता है उसको प्रेशल तब तक हम इतक नातालय त्यार कर लेते हैं ड्राइ उसके लिए मैंने औलिये चार मोकाली मेड ची और दो लोंग लिये नो साहजने ढीलाइची एक मोटी जूज है एक स्टार फूल kapान फूल और ज़ोजा सा नेटमेग तो इनको पहले कर लेंगे ड्राइ रोस्ट त देखें पेंट्स मैंने इसको ड्राइ में और हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं तो देखिए friends मेरा जो सीप्रेट मासाल है वो एकदम रड़ी हो गया तो अब हम पहले कुछकर को आगी है तो चलिए friends हम कुछकर को धोलते हैं तो यह देखिए फ्रेंड्स, जो इसमें मटन है, तो देखिए फ्रेंड्स मटन, इसको हम पहले चेक कर लेते हैं, यह एक्दम परफेक्टली गल गया है, जी हाँ फ्रेंड्स यह बिल्कुल गल गया है, कोई बोन वाला पीश लेकर देखते हैं, जी हाँ, देखिए कितनी अच्छे से गल गया है, तो यह जो मैंने पीस लिये थे, यह रान के पीस लिये थे, जो आगे की प्रेंड्स लेग होती है, उसके पीस लिये थे, तो अब मैं इसमें आड्ड कर दूँगी, अपने यह वाला मसाला, जो अभी हमने ड्राइ मसाला भू हम इने छोटा-छोटा चॉप करके इसमें डाल दिया है धनिया, और अब हम इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही बिना डखे, थोड़ा सा इसको पकाएंगे, पकाएंगे मींस इसको हम थोड़ा सा ग्यास वान करके चलाएंगे बिना डखे और बिना पकाएंगे, तो देख करतेंगे गास ओफ करके इसको डखके डख देंगे इस तरह से कम 15-20 मिनिट के लिए तो देखे फेंट मेरा मटन एकदम बनके रड़ी हो गया मैंने इसको सब किया है नान के साथ थाइंक यू फर वॉचिंग